ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमें root 2 को irrational साबित करना है, तो हम इसका उल्टा मान लेंगे कि root 2 रैशनल होता है। अगर इसे रैशनल माना है तो इसे हम दो इंटीजर के रेशियो के फॉर्म में लिख सकते हैं। दो इंटीजर अपॉन इंटीजर क्या होता है, रैशनल। और यहाँ पे एक और चीज़ मानेंगे कि ए और बी जो है वो 1 के अलावा किसी और टेबल में एक साथ नहीं आने चाहिए। जैसे नाइन अपॉन सिक्स लिखा हो तो वो तो 3 के टेबल में आ जाएगा, दोनों 3 के टेबल में 9 भी आ जाएगा, 6 भी आ जाएगा, और 1 के टेबल में भी दोनों आ जाएंगे एक साथ। तो ऐसा यहाँ नहीं होना चाहिए। जैसे सेवन अपॉन फाइव लिखा हो तो 7 और 5 एक साथ 1 के अलावा किसी और टेबल में नहीं आते, तो ऐसा नंबर हमें चाहिए। अब हमने बी से बी को उठाकर यहाँ पे root 2 के पास ले आए और दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दिया। root 2 का स्क्वायर तो 2 हो गया, बी का स्क्वायर बी स्क्वायर और ए का स्क्वायर यहाँ ए स्क्वायर हो गया। अब बी स्क्वायर को यहीं पे छोड़ दिए, 2 को इसके नीचे लेकर चले आए। अब ये क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर ए जो है वो इंटीजर है, हमने माना था, बी को भी हमने इंटीजर माना था। जब किसी इंटीजर को हमने डिवाइड किया है तो एक दूसरा इंटीजर बी आ गया। ऐसा कब होता है, जैसे हम 16 को 2 से डिवाइड करें तो 8 आ जाएगा, 8 इंटीजर होता है। अगर हम 5 को 2 से डिवाइड करें तो वो नहीं हो पाएगा पूरी तरह से डिवाइड, एक इंटीजर नहीं आएगा, 2.5 ऐसे आ जाएगा, डेसिमल वाला नंबर आ जाएगा। लेकिन यहाँ तो इंटीजर आया है, इसका मतलब 2 ने ए को पूरी तरह से डिवाइड कर दिया होगा। जब डिवाइड पूरी तरह से होता है तभी तो इंटीजर आता है, है ना। जैसे 16 को 8 से करें तो 2 आ जाएगा, 8 2 या 16, पूरी तरह से डिवाइड हो गया, इसलिए इंटीजर आ गया। तो इसका ये मतलब हुआ कि ए स्क्वायर 2 से डिविजिबल है, है ना। ए स्क्वायर को 2 ने डिवाइड कर दिया तभी तो इंटीजर आ रहा है, नहीं तो इंटीजर नहीं आता, कोई डेसिमल वाला नंबर आता सड़ा हुआ। अब अगर ए स्क्वायर 2 से डिविजिबल है तो ए भी 2 से डिविजिबल होगा। जैसे 4 2 से डिविजिबल है, 2 2 जब 4 होता है, और 4 का स्क्वायर 16 भी 2 से डिविजिबल होगा, सिंपल यही लिखा है। इसी बात को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ए स्क्वायर 2 के टेबल में आ रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए भी 2 के टेबल में आएगा। तो ए की जगह हमको टू के टू का टेबल लिखना है। अब 2 का टेबल कैसे लिखते हैं, 2 में 1 से मल्टीप्लाई किया 2 आ जाएगा, 2 से किया 4 आ जाएगा। तो ऐसे हम एक एक इंटीजर से मल्टीप्लाई करते रहेंगे और 2 का टेबल आता रहेगा। तो इतना न लिखने की बजाय हम 2 को किसी एक तीसरे इंटीजर सी से मल्टीप्लाई कर दिया हमने, सी की जगह 1 2 3 ऐसे रखते रहो तो 2 का टेबल आ जाएगा, तो उसका हमने स्क्वायर खोल दिया। ये एक ही जगह रखे हैं टू सी, है ना, उसका स्क्वायर करेंगे तो फोर सी स्क्वायर आ जाएगा। अब 2 से तो 4 2 टाइम्स में चला गया तो ये आ गया। अब यहाँ से 2 को बी स्क्वायर के नीचे लेकर चले आए। अब ये भी वही चीज़ लिखा हुआ है, है ना, घिसी पिटी कहानी कि बी स्क्वायर 2 से डिविजिबल है, इसका मतलब बी भी 2 से डिविजिबल होगा। बी स्क्वायर अगर 2 के टेबल में आ रहा है तो बी भी 2 के टेबल में आएगा। अब यहाँ से क्या निकल के आ रहा है कि ए और बी दोनों 2 के टेबल में आ रहे हैं, लेकिन हमने तो ये माना था कि ए और बी 1 के अलावा किसी और टेबल में नहीं आने चाहिए, तो हमारी बात जो है वो गलत हो गई। हमने यहाँ ढिंडोरा क्या पीटा था कि ए और बी जो है 1 के अलावा किसी और टेबल में नहीं आने चाहिए, लेकिन यहाँ से तो ये निकल के आ रहा है कि ए और बी दोनों 2 के टेबल में आ रहे हैं, है ना।
तो जो हमने असम्पशन लिया था इसको रैशनल मानकर वो गलत हो गया, तो इसलिए ये रैशनल नहीं irrational है। तो इसमें हम लिख देंगे A and B both are divisible by two, है ना, वो हम समझ चुके हैं। This contradicts our assumption that A and B are co prime, है ना। अगर को प्राइम फिर ये नहीं हो पाए, को प्राइम का तो मतलब है कि वन ही के टेबल में आने चाहिए दोनों एक साथ और किसी टेबल में नहीं आने चाहिए। अब ये तो टू के टेबल में आ रहा है तो गलत हो गया, को प्राइम रहा नहीं, इसलिए root 2 irrational है, रैशनल नहीं।